Sikandar, अब अगले जो मैचेस हैं बांग्लादेश, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, सारों की कुछ खास सितारे चमक नहीं रहे। खासतौर पे अगर डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड को देखें तो उनका तो हाल शायद हमसे भी ज़्यादा बुरा है। तो
और न्यूजीलैंड की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी जा रही है और न्यूजीलैंड से हमारा रिकॉर्ड अच्छा रहा है हमेशा।
हाँ देखो, इसमें बांग्लादेश मुझे मतलब on the paper match वाले दिन क्या होता है कुछ नहीं पता चलता। ऑन the paper Bangladesh ऐसा लगती है टीम जिसको हम पकड़ सकते हैं। हम इंग्लैंड जैसी टीम जिस वक्त बिल्कुल ही गिरी हुई है। कल जिस तरह बेन स्टोक्स खेल रहा था, मैं तो हैरान था कि इतना बड़ा क्रिकेटर, इतना नाम उसका, मतलब है कि आप अभी आए हैं, दूसरा तीसरा ओवर आप खेल रहे हैं और आप नहीं, उसने क्या बैटिंग की मुझे तो समझ में नहीं आई। भाई आपके तीन लड़के गिर गए हैं, आप आराम से खेलते, लेके निकलने की कोशिश करते, नहीं जी हम अपना स्टाइल, पता नहीं वो कौन सा स्टाइल था जो एग्रेसिव किस्म का, उनको मैच ही लेके डूब गया। एनीवे, ये दो टीमें मुझे ऐसी लगती हैं जिन पे हम काबू पा सकते हैं। न्यूजीलैंड की तगड़ी टीम होगी, उनका मोराल भी बहुत अच्छा है, जिस तरह वो पिछला मैच खेले हैं और जो चेस किया है उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, बस अमेजिंग। रविंद्रा उनका क्या खिलाड़ी नया लेकर आए हैं, वो अमेजिंग अमेजिंग खिलाड़ी है। तो वो टीम बहुत तगड़ी है, मगर ये दो टीमें हम पकड़ सकते हैं। मगर उसके साथ आप ये देखिए ना, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और नीदरलैंड, इनके 4-4 पॉइंट है। नीदरलैंड को एक तरफ कर दें, श्रीलंका और अफगानिस्तान ये पाकिस्तान के साथ चल रहे हैं। कल का जो मैच है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और श्रीलंका का, ये भी एक थोड़ा सा पेस डिसाइड करेगा कि इनमें से जो भी जीतेगा वो हमसे ऊपर आ जाएगा।
that's right.
अभी हम 6 पे हैं तो हम नीचे गिर जाएंगे, वो ऊपर चला जाएगा। तो ये इनके मैचेस भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं कि ये लोग अगर जीत रहे हैं तो हमें वो पीछे धकेल, मतलब हमारे पार आते चले जाएंगे। तो it is very interesting. मगर इन तीन मैचों में हम बांग्लादेश और इंग्लैंड दो को पकड़ सकते हैं।
सही। एक अच्छा सिकू, एक और बात, ये जिस तरह हम पिछले मैच की भी बात करें, साउथ अफ्रीका के खिलाफ हम बहुत अच्छा खेले, लेकिन वो अंपायर का एक डिसीजन जो एलबीडब्ल्यू वाला सभी को पता है, अंपायरिंग पे भी बड़ी तनकीद हो रही है, तो इस पर भी आईसीसी को एक्शन लेने की ज़रूरत है, नज़र डालने की ज़रूरत है कि अंपायरिंग का मयार इस दफ़ा लगा नहीं कि वो वर्ल्ड कप में अंपायरिंग हो रही
और ख़ास तौर पे जो हमारे ही मैच के साथ हुआ था अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, वो बाय ऑल क्वार्टर्स हर कोई कह रहा था कि वो लास्ट जो आउट नहीं दिया अंपायर ने, that was wrong.
उसकी वजह से, और वाइट बॉल भी जो गलत हो गई थी।
बिल्कुल,
देखो ये जो रूल है ना कि अंपायर्स कॉल की, इसके ऊपर कोई 2-3 साल से, पता नहीं कितने, जब से ये बना है लोगों को उस पर बहुत सख्त एतराज है। हमें भी इस पे बड़ा, मतलब मुझे भी था इस बात पे कि भाई जब विकेट पे गेंद लग गई तो फिर अंपायर्स कॉल क्या होती है। मगर देखो ना, उसके अंदर इस किस्म की जो रूल्स हैं वो दोनों टीमों को हिट करती हैं, आपको भी फायदा पहुंचाती हैं, हमें भी फायदा नुकसान पहुंचाती हैं, तो दोनों चीजें हैं इसमें।
एग्जैक्टली।
मगर उसका एक सिंपल एंड स्ट्रेट रूल होना चाहिए ताकि बाद में जब ये टेंस मैच होते हैं ना, जब 2 रन से आप हार रहे हैं, 1 रन से आखिरी ओवर में, आखिरी विकेट के ऊपर, जब इस तरह के जो टेंस मैच होते हैं उनमें ये चीजें ज्यादा पिक की जाती हैं कि ये गलती हो गई, ये नो बॉल हो गई, ये वाइड तुमने क्यों कराई, तुमने मिस फील्ड क्यों की। हसन अली का कैच आपको याद होगा कि जब वो T20 world cup में उन्होंने ड्रॉप किया था, सारा नजला उस पर गिर गया कि भाई तूने कैच ड्रॉप किया, वेट का हम वो हार गए, वेट ने बाद में 3 छक्के मार दिए। तो ये चीजें इस किस्म के मैचों में आकर आती हैं।
उससे पहले 2015 वर्ल्ड कप में राहत अली का कैच डिस्कस होता था।
मगर हाँ, तो इसलिए ये जो टेंस मैचेस होते हैं ना, इनमें ये चीजें होती हैं। मगर मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ, पूरी दुनिया इस बात पे कह रही है कि इस रूल को उनको ठीक कर देना चाहिए। अच्छा, अब होता ये है कि अंपायरिंग इस वक्त वर्ल्ड कप हो रहा है, दुनिया के सारे अंपायर वहाँ होते हैं। जब मैच खत्म होता है तो एक इस किस्म का पर्चा मिलता है। जब मैं टीम के साथ था, एक सिंपल पर्चा होता है, उसमें आपने नंबर देने होते हैं, 5 या 6 नंबर देने होते हैं। वो कप्तान जो है उसके ऊपर अंपायर को देता है और कमेंट्स लिख के दे देता है। तो जिन लोगों ने गलत अंपायरिंग की है, I am sure, I hope कि पाकिस्तान ने उन अंपायरों को कम नंबर्स दिए होंगे, मार्क्स दिए होंगे, उन पर कमेंट्स लिखा होगा कि ये इतना अहल नहीं है, व्हाटएवर, ताकि अगले फ्यूचर के अंदर उस पर नुकसान हो। तो अंपायरों को पता होता है कि ये हमारी रिपोर्टिंग होगी, तो उसके बाद उनकी अपॉइंटमेंट्स होती है।
हम वर्ल्ड कप से बाहर निकलने पे आ गए, क्या
सोचे हम
हाँ,
शिकायत से क्या होगा?
एग्जैक्टली उस एक फैसले की वजह से।
तो आगे की तरफ देखें,
अब तो जो होना था वो हो गया,
मगर ये तो हो जाता है, देखें ये खेल का हिस्सा है ना, खेल के हिस्से में ये सारी चीजें आती हैं।
देखिए,
मगर हम खेले अच्छा नहीं है ना, ये सबसे बड़ी बात है। ये नौबत क्यों आई कि आखिरी लम्हे में वो बिल्कुल छोड़ें आप, अब हमने खेला अच्छा नहीं, जिसका नतीजा ये निकला कि इतना टेंस मैच हुआ और ये सारी बातें खुलकर सामने आ गई।
अच्छा, समटाइम्स वैसे हम we wonder के हमारी जो यहाँ इतनी सजेशंस होती हैं उसके हवाले से कोई सुन भी रहा होता है कि नहीं, क्योंकि एशिया कप में कभी एंडिंग हमने देख ली, अभी भी बहुत सी सजेशंस हम इतनी डिस्कशंस करते हैं, we sometimes wonder ये पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा।
इसी मैच में
फैजान फाइनली,
किसकी बात कर रही हैं, किसको पहुंच रहा है, पीसीबी को?
जी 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 बिल्कुल, आईसीसी को, पीसीबी को,
अच्छा देखिए, ये उनको पहुंच तो जाता है, हुमा ये पहुंच भी जाता है। हमारे एक मशहूर टेस्ट क्रिकेटर हैं, वो एक चैनल पे बैठे थे, तो उन्होंने एक बात तो ऐसी की कि मैं समझ में नहीं आ रहा उसको किस तरह डिस्क्राइब किया जाए बात। तो उन्होंने कहा अल्लाह करे ये चारों मैच हार जाए। तो वो जो एंकर था उसने बोला भाई क्यों हार जाए चारों मैच? कहते हैं अगर ये चारों मैच हारेंगे तो शायद चेंज आए, अगर ये जीत गए तो फिर चेंज नहीं
अंदाज़ा लगाएं।
मतलब ये देखें कि डेस्परेशन की लेवल।
आएगा, फिर ये इसी तरह चलता है। तो मुझे
अच्छा, चेंजेस की हम बात ही कर ही रहे हैं तो टाइम कम रह गया, जल्दी से बता दें Faizan, for the match tomorrow against Bangladesh कुछ चेंजेस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं बाबर 11 में?
देखिए, आज प्रैक्टिस सेशन में जब पाकिस्तान टीम जाएगी ग्राउंड पे और विकेट का मुआयना करेगी, तो उसके बाद ही डिसाइड होगा कि क्या चेंजेस यहाँ पे करनी है। बट अगर हसन अली ने अपनी फिटनेस मुकम्मल रिगेन कर ली है, अब बुखार था तो वो सेहतयाब हो गए, बट अभी देखते हैं कि मैच फिट कितने वो होते हैं। अगर उन्होंने रिगेन कर लिए तो फिर मोस्ट लाइकलीहुड यही होगा कि हसन अली टीम में वापस आएंगे। शादाब पे अभी चेक करना है कि शादाब की हेल्थ कैसी है। पिछले मैच में उनको सिटी स्कैन के लिए ले जाया गया था, उनको इंजरी हुई थी नेक और हेड के बीच में, तो वो भी चेक करना है कि क्या उनको खिलाया जाएगा कल का मैच या नहीं। बट ये सारी अपडेट्स आज लेटर इन the day आएगी जब पाकिस्तान की टीम एडन गार्डन में प्रैक्टिस करेगी।
और फैज़ान ये भी बता दें, कोलकाता में ये मैच है पाकिस्तान और बांग्लादेश का, तो इससे पहले हैदराबाद दक्कन में इन्होंने बिरयानियाँ खाई हैं, वहाँ की
जी जी
मुबशिर,
क्या मशहूर चीज़ खा रहे हैं और फिटनेस का ख्याल रख रहे हैं क्रिकेटर्स?
नहीं खाएं,
नहीं, मुबशिर, मुबशिर, मुबशिर,
सर
जी जी सिकू भाई,
मैं ये पूछे फैजान, ये बताओ कि जो शदाब को चोट लगी थी, उनका MRI वगैरह हुआ था, उसमें क्या निकला कि कुछ था भी या हल्की चोट थी, क्या थी?
देखिए जो इब्तदाई स्कैन जो हुए थे वो तो क्लियर आया है, मतलब उसमें कोई ऐसा हमें जो बताया गया है पीसीबी की जानिब से, टीम मैनेजमेंट की जानिब से कि इब्तदाई स्कैन क्लियर थे, बट ऑफ कोर्स जब भी ऐसी इंजरी होती है तो वो उसको स्टेप बाय स्टेप फिर आगे लेके जाते हैं। बट वो शादाब स्कैन के बाद वापस आए थे और बज़ाहिर नॉर्मल लग रहे थे, बट अगेन बज़ाहिर कैसे दिख रहे थे उसकी बेस पे हम मेडिकल असेसमेंट तो नहीं कर सकते, वो डॉक्टर्स ही बताएंगे या जिसके पास उसकी रिपोर्ट है वही बता पाएगा।
right,
बट सेकेंड जो खाने की बात कर रहे थे मुबशिर, इतने ज्यादा आउटिंग हो नहीं पा रही, बट कलकत्ता का खाना बहरहाल और यहाँ का डेजर्ट बड़ा फेमस है, तो I hope कहीं ना कहीं प्लेयर्स को मौका मिला होगा। लेकिन हैदराबाद की बिरयानी पे जितनी तनकीद हो गई थी उसके बाद अब चुपके चुपके ही खा रहे होंगे प्लेयर्स और उसका
I don't
<laughs> ये अच्छा है, चुपके चुपके।
कॉन्टेक्ट सामने नहीं लाएंगे।
<laughs> जबरदस्त, बहुत बहुत शुक्रिया फैजान।
हुमा, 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 ये अभी फैजान कह रहे थे ना कि उनके इनिशियल टेस्ट हुए और सब क्लियर हुए, वो वापस होटल भी आ गए, और मैं समझा अब अगला जुमला इनका वो होगा कि जी वो होटल भी वापस आए, फिर उन्होंने बिरयानी भी खा ली, अब वो बिल्कुल
जी सिकंदर,
हाँ,
फिट है।
हम अपनी
<laughs> वो नहीं बोला।
बिरयानी, यादगार बिरयानी।
कॉन्वर्सेशन से for the next couple of shows, जो हमारे शोज भी होने हैं और जो मैचेस भी होने हैं, हम बिरयानी का जिक्र नहीं करेंगे। We are not interested any more. Faizan thank you, आप खा सकते हैं वैसे, और सिकंदर बहुत बहुत शुक्रिया।